Hello friends, welcome to GK study. तो ये होगी आपकी JOA की क्लास 36, जिसमें हम डिस्कस करेंगे इंटरनेट से रिलेटेड Top-50 MCQs को। तो इससे पहले जो है वो मैंने इंटरनेट के ऊपर अरिहंत वाला जो बुक है उससे में जो भी इंटरनेट के बारे में दिया गया है और जितनी भी एक्स्ट्रा थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन थी वो आपके साथ शेयर कर दी थी दो पार्ट्स में। अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। और आज उन्हीं के ही जो है वो Top-50 Questions जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ताकि आपको जो है वो अच्छे से समझ आ जाए, आपकी एक अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले आपके लिए जो है वो एक क्वेश्चन है, आपको वीडियो को पॉज करना है और कमेंट करके जो है वो इस क्वेश्चन का आंसर देना है। क्वेश्चन है आपका कि dot in domain was developed in which year. ठीक है, आपको पता ही है कि डॉट इन जो डोमेन है वो आपकी इंडिया के लिए यूज़ होती है, तो इसको जो है वो कौन सी ईयर में डेवलप किया गया था। चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, 1988, 1989, 1990 और 1992। तो ये मैंने आपकी प्रीवियस वीडियो में जो है वो कवर किया था क्वेश्चन। तो वीडियो को पॉज करके इसको रोक के कमेंट वाले सेक्शन में जाइए और इसका कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि आपको भी पता लगे कि आपका आंसर सही है कि नहीं है। ठीक है, बात करते हैं MCQs से, जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट MCQs है सभी मैंने यहाँ पर ऐड किए हैं, तो उनको शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आर्पनेट, जिसकी फुल फॉर्म होती है advance research project agency network, was establish in which year. जो आर्पनेट है उसको जो है वो किस ईयर में डेवलप किया गया था। चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो है 1969। किसी भी क्वेश्चन को हम डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हमने पहले ही जो है वो वीडियोस में कवर कर लिया है, तो यहाँ पर जो है हम सिर्फ क्वेश्चन और आंसर को जो है वो रीड करेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक HP JOA IT exam की टेस्ट सीरीज को ज्वाइन नहीं किया है तो आप जल्दी से जाकर उसको ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। बहुत सारे कैंडिडेट ये बोल रहे हैं, बहुत तो नहीं बट थोड़े बहुत कैंडिडेट ये बोल रहे हैं कि क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल के हैं। तो सिंपल सी बात है कि जो आपके लो लेवल के और मीडियम लेवल के क्वेश्चन होते हैं वो यूट्यूब पर मैं क्लासेस के थ्रू कवर कर रहा हूँ। बाकी जो हाई लेवल के थोड़े बचते हैं वो आपके टेस्ट सीरीज़ के थ्रू कवर हो जाते हैं। हमारा काम है कि हर एक क्वेश्चन को कवर करना, अब एग्जाम में चाहे ईजी आए चाहे टफ आए, वो एग्जाम जब आएगा आपको तभी पता लगेगा। बट हमारा ये मेन मकसद है कि सारा कुछ आपका जो है वो कवर हो जाए। तो जो भी इंटरेस्टेड है जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। परीक्षा ऐप पर आपको वहाँ पर एक डेमो टेस्ट फ्री मिलेगा, जिसको आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं, और उसके बाद टेस्ट सीरीज परचेस कर सकते हैं। 20 मॉक टेस्ट अभी आपको मिल रहे हैं जो कि बहुत कम कीमत पर मिल रहे हैं। आपको Coupon Code यूज़ करना है GKSTUDY50, जिससे आपको डायरेक्टली 50% का डिस्काउंट जो है वो इंस्टेंट मिल जाएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा। तो पहले क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपका 1969 है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following was world's first operational packet switching network. इनमें से जो था वो दुनिया का पहला ऑपरेशनल पैकेट स्विचिंग नेटवर्क जो है वो कौन सा था। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका सेकंड, आर्पनेट। ठीक है, नेक्स्ट की बात करते हैं, DSL stands for what. यहाँ पर आपको बतानी है कि डीएसएल की फुल फॉर्म जो है वो क्या होती है। तो डीएसएल की फुल फॉर्म आप सभी को पता होगा, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन डीएसएल की फुल फॉर्म होती है। तो फोर्थ आंसर जो है वो इसका सही होगा, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। अगले की बात करते हैं, डीएलएस, सॉरी डीएलएस नहीं है, ये डीएसएल है, ठीक है, digital subscriber line used which type of medium for transmission of digital data. जो आपका डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन होता है यानी कि डीएसएल होता है, वो किस टाइप के मीडियम को यूज़ करता है डाटा की ट्रांसमिशन के लिए। चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका टेलीफोन नेटवर्क। तो अगर आपने अभी तक जो है वो इंटरनेट वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि MCQs करने से पहले उनको ज़रूर जाकर देख लीजिएगा, या फिर आपने अरिहंत में से चैप्टर पढ़ा है तो भी आप इन MCQs को जो है वो कर सकते हो, ताकि आपको एक कॉन्फिडेंस बिल्ट रहे आपका कि हाँ मुझे Top-50 में से जो है वो मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Dash is good for area where there are no other broadband connection but power infrastructure exist. ठीक है, इनमें से कौन सा है कि उन एरिया के लिए सूटेबल रहता है जहां पर जो है वो दूसरे कोई ब्रॉडबैंड कनेक्शन नहीं होते हैं, बट वहां पर जो है वो पावर इंफ्रास्ट्रक्चर एग्जिस्ट करता है। ठीक है, ताकि उसके माध्यम से जो है वहां पर ब्रॉडबैंड कनेक्शन इंटरनेट की सुविधा जो है वो दी जा सके। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका थर्ड बीपीएल। बीपीएल की फुल फॉर्म क्या होती है? बीपीएल की फुल फॉर्म होती है ब्रॉडबैंड ओवर पावर लाइन। ठीक है, तो इसमें क्या किया जाता है, इसमें पावर इंफ्रास्ट्रक्चर यूज किया जाता है आपका इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी वीडियो में कवर कर चुका हूँ। अगले की बात करते हैं, in wireless connection the internet uses dash between the customer location and the service provider. जो आपके वायरलेस कनेक्शन होते हैं उनमें इंटरनेट क्या यूज़ करता है आपकी कस्टमर लोकेशन और सर्विस प्रोवाइडर के बीच में। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका थर्ड रेडियो लिंक। ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, वायरलेस फिडेलिटी वाईफाई। सबसे पहले तो वाईफाई की फुल फॉर्म क्या होती है, wireless fidelity uses dash to transfer data. जो आपका वाईफाई होता है वो इनमें से जो है वो किस चीज़ का यूज़ करता है डाटा की ट्रांसमिशन के लिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका रेडियो फ्रिक्वेंसी। रेडियो फ्रिक्वेंसी का जनरली जो है वो यूज़ किया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, private network for internet tools available within an organisation is known as what. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका इंट्रानेट। तो ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये हमें हमने जो है वो प्रीवियस में कवर नहीं किया है वीडियो में, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following protocol converts message into a set of packets. तो ये मैंने आपको बताया था कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोकॉल है जो कि आपके मैसेज को एक सेट ऑफ पैकेट्स में कन्वर्ट करता है और फिर जब वो मैसेज डेस्टिनेशन पर पहुंचता है तो उसको दोबारा से पैकेट से मैसेज में कन्वर्ट कर देता है, रीकन्वर्ट कर देता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका टीसीपी। ठीक है, टीसीपी जो है वो मैसेज से पैकेट में कन्वर्ट करता है और जो आईपी होता है वो जो आपके पैकेट की एड्रेसिंग होती है उसको मेंटेन करता है। एफटीपी क्या करता है, आपकी फाइल ट्रांसफर करता है दो कंप्यूटर के बीच में। तो तीनों प्रोटोकॉल इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगले की बात करते हैं, if you want to transfer file between two computers consisting different operating system which protocol will help you. ठीक है, अगर आप किसी दो कंप्यूटर के बीच में फाइल ट्रांसफर करना चाहते हैं बट उनके ऑपरेटिंग सिस्टम जो हैं वो अलग अलग हैं, तो आपकी मदद जो है वो कौन सा प्रोटोकॉल करेगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका एफटीपी, यानी कि फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, W W W was introduced in which of the following year. ठीक है, world wide web W W की फुल फॉर्म होती है। ठीक है, तो इसको जो है वो कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है 1989। अगर आपसे डेट पूछ ली जाती है तो 13 मार्च को जो है वो इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट की बात करते हैं, dash is a way of exchanging information between computer on the internet. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका डब्ल्यू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज यानी कि H T M L full form याद रखिएगा, is generally use to create which of the following. ठीक है, इनमें से क्या है कि जो आपकी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होती है किस चीज़ को क्रिएट करने के लिए यूज़ की जाती है। ठीक है, तो वो यूज़ की जाती है आपकी वेब पेजेस को क्रिएट करने के लिए। तो वेबसाइट इसका आंसर नहीं होगा, इसका आंसर होगा आपका वेब पेजेस। नेक्स्ट की बात करते हैं, web pages are divided into how many types. ठीक है, जो आपके वेब पेजेस होते हैं उनको कितने पार्ट्स में जो है वो डिवाइड किया जाता है? तो उनको किया जाता है आपका दो पार्ट्स में डिवाइड। पहला कौन सा होगा स्टैटिक और दूसरा हो गया आपका डायनामिक। नेक्स्ट की बात करते हैं, लिनक्स, लिनक्स बोल लीजिए, एक टेक्स्ट वेब ब्राउजर होता है आपका, उसको जो है वो कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस किया गया था? ठीक है, तो उसको इंट्रोड्यूस किया गया था आपका 1992 में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, Netscape was introduced in which of the following year. ठीक है, जो नेटस्केप है आपका ग्राफिकल वेब ब्राउजर का एक एग्जांपल है, तो उसको जो है वो कौन से ईयर में आपका इंट्रोड्यूस किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका 1994। नेटस्केप आया था आपका 1994 में। नेक्स्ट की बात करते हैं, N C S A Mosaic first graphical web browser था, ये आपको पता ही है, तो इसको जो है वो कौन से ईयर में डेवलप किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका 1993। तो ये सारे क्वेश्चन अगर आपने वीडियोस देखी है या फिर आपने अरिहंत की बुक पढ़ी है तो आपको जो है वो अच्छे से आते होंगे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is an example of connectivity. इनमें से कौन सा जो है वो एक एग्जाम्पल है कनेक्टिविटी का? तो इसका सिंपल सा आंसर है इंटरनेट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is not a type of broadband internet connection. इनमें से जो है वो कौन सा ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन का टाइप नहीं है? तो सिंपल सा आपको पता होगा इसका आंसर है डायल अप। ठीक है, डायल अप कनेक्शन जो है वो आपका ब्रॉडबैंड के अंडर नहीं आता है। ब्रॉडबैंड के अंदर आते हैं आपके केबल, जिसमें कोएक्सियल केबल यूज़ की जाती है। डीएसएल आता है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, जिसमें आपका टेलीफोन नेटवर्क यूज़ किया जाता है। बीपीएल आता है जिसमें आपका पावर इंफ्रास्ट्रक्चर यूज़ किया जाता है। ठीक है, डायल अप में भी आपका जो टेलीफोन नेटवर्किंग होती है वही यूज़ की जाती है, बट ये ब्रॉडबैंड कनेक्शन के अंदर जो है वो नहीं आता है। ठीक है, याद रखिएगा।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, dash networks can be used for public internet access at hotspot such as restaurants and coffee shops ETC। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका वाईफाई। जनरली आपने देखा होगा जो भी रेस्टोरेंट वगैरह होते हैं, कॉफ़ी शॉप्स वगैरह होती है, वहाँ पर वाईफाई जो है वो यूज़ किया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, the standard protocol of the internet is, जो इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है वो किसे माना जाता है? तो वो माना जाता है आपका टीसीपी आईपी को, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल। नेक्स्ट की बात करते हैं, an IP address is dash bit number. जो आईपी एड्रेस होता है वो कितने बिट नंबर होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका 32 बिट, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, An HTTP hypertext transfer protocol request contains dash parts. ठीक है, जो आपका HTTP request जो होती है वो कितने पार्ट्स जो है वो कंटेन करती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका 3। ठीक है, कौन कौन से पार्ट होते हैं? पहला पार्ट होता है आपका स्टार्ट लाइन, दूसरा होता है आपका ब्लॉक ऑफ हेडर्स और तीसरा होता है आपका ऑप्शनल बॉडी। ठीक है, तो ये आप याद रख सकते हैं अगर आपसे पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट की बात करते हैं, documents converted to dash can be published to the web. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका HTML, hyper text markup language. Next की बात करते हैं, which of the following is required to create an HTML document. इनमें से जो है वो किस चीज़ की ज़रूरत होती है अगर आप एक HTML document को जो है वो बनाना चाहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका टेक्स्ट एडिटर। ठीक है, नेक्स्ट है आपका टेलनेट इज अ विच, मतलब कि टेलनेट जो है वो क्या है आपका, टेलनेट इज अ what. ठीक है, या इनमें से जो है वो टेलनेट क्या चीज़ है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका प्रोटोकॉल। टेलनेट जो है वो एक टाइप का आपका प्रोटोकॉल है। नेक्स्ट है, telnet is a dash based computer protocol. ठीक है, इनमें से जो है वो टेलनेट किस टाइप का जो है वो कंप्यूटर प्रोटोकॉल है? तो इसका आंसर जो है वो है आपका टेक्स्ट। अगर टेलनेट की बात करें तो नाइनटीन I think sixty nine के अराउंड जो है वो आपका टेलनेट आया था और ये जो है वो 8 बिट है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा अगर आपसे पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है, which protocol provides email facility among different host. ठीक है, कौन सा जो प्रोटोकॉल है आपको ईमेल फैसिलिटी प्रोवाइड करता है? तो SMTP, ठीक है, जो है आपको ईमेल फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, the dash uses an addressing scheme known as URL indicate the location of files on the web. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका WWW। Next की बात करते हैं, a dash appearing on a web page opens another document when click.
कई बार आपने वेबसाइट पर विजिट किया होगा तो वहाँ पर आपको एक ऐसा वर्ड लिखा होता है जिस पर आप जब क्लिक करते हो तो किसी और पेज पर पहुँच जाते हो, तो उस चीज़ को क्या बोला जाता है, उस चीज़ को बोला जाता है आपका हाइपरलिंक। तो ये प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है, an absolute dash contains the complete address of a file on the internet. तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका URL. An absolute URL contains the complete address of a file on the internet, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, which among the following term means to web address of a page. तो इसका भी जो सही आंसर है वो है आपका यूआरएल। नेक्स्ट बात करते हैं, an educational institution would generally have the following in the its domain name. ठीक है, अगर आपका कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है तो उसकी जो डोमेन नेम होगा वो क्या कंटेन करेगा इनमें से, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका डॉट ई डी यू। ठीक है, ई डी यू यानी कि एजुकेशन। नेक्स्ट है, which of the following forms a part of search engine. ठीक है, इनमें से कौन सा जो है वो एक आपका सर्च इंजन का पार्ट है। पार्ट पूछा गया है यहाँ पर, सर्च इंजन के बारे में नहीं पूछा गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका all of the above. Spider और वेब क्रॉलर, ठीक है, इंडेक्सर, डाटाबेस, ये सभी जो हैं वो आपके सर्च इंजन के पार्ट होते हैं। तो इसका आंसर आएगा आपका फोर्थ। नेक्स्ट है, which among the following is a search engine. इनमें से आपको बताना है कि कौन सा जो है वो एक सर्च इंजन है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका गूगल। गूगल एक सर्च इंजन है। नेक्स्ट है, which one of the following is not an email service provider. इनमें से कौन सा जो है वो एक ईमेल सर्विस प्रोवाइडर नहीं है। तो बिंग जो है वो आपका ईमेल सर्विस प्रोवाइडर नहीं है। बा-, बाकी जो आपके हॉटमेल हो गए, जीमेल हो गए, याहू मेल हो गए, ये आपके ईमेल सर्विस प्रोवाइडर हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं, which of the following field of an email hides the identity of the recipient. ठीक है, इनमें से कौन सा फील्ड जो है आपने ये सारे ईमेल में देखे होंगे जब भी आप किसी को ईमेल भेजते हो, तो इसमें से कौन सा ऐसा फील्ड है जिसमें आप जो है वो कोई भी एंट्री जब डालते हो, यानी कि कोई भी ईमेल एड्रेस डालते हो तो वो हाइड रहता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका बीसीसी। ठीक है, अ, इसका जो फुल फॉर्म होती है वो होती है आपकी ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट की बात करते हैं, junk email is also called. Junk email जो होते हैं उनको क्या कहा जाता है, तो उनको कहा जाता है आपका स्पैम। तो ये कॉमन कॉमन से क्वेश्चन है जो कि I think आपको पहले से ही पता होंगे, इसलिए मैं जल्दी जल्दी आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट की बात करते हैं, which of the following can not be a part of in an email address. इनमें से कौन सा जो है वो आपका ईमेल एड्रेस का पार्ट नहीं होगा, तो इसका आंसर होगा आपका स्पेस। कभी भी ईमेल एड्रेस में जो है वो स्पेस यूज नहीं किया जाता है। नेक्स्ट की बात करते हैं, Gmail belongs to great mail, Yahoo mail, Google mail या ग्रोफर मेल। ठीक है, गोफर मेल। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका गूगल मेल। फुल फॉर्म बतानी है आपको ईडीआई की। ईडीआई की फुल फॉर्म जो है वो क्या होती है, तो ईडीआई की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज। तो फर्स्ट आंसर जो है वो इसका सही होगा। नेक्स्ट है, which of the following is a group server that share work and may be able to back each other up if one server fail. ठीक है, जो आपका सर्वर्स का ग्रुप होता है उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है आपका क्लस्टर। तो ये मैंने पहले भी कराया था वीडियो में, आई थिंक आपको पता ही होगा। नेक्स्ट है and dash allows you to access your email from anywhere. ठीक है, आप अपने ईमेल एड्रेस, जो भी आपका ईमेल होता है उसको कहीं से भी जो है वो एक्सेस कर सकते हो, किसकी सहायता से? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका वेब मेल इंटरफेस, याद रखिएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं, अ कुकी। ठीक है, इनमें से जो है वो कुकी क्या होती है? तो कुकी होती है आपकी stores the information about the user web activity, जो भी आपकी यूजर की वेब एक्टिविटी होती है उसको स्टोर करता है। नेक्स्ट की बात करते हैं, which of the following term is associated with internet email. ठीक है, इनमें से कौन सी जो है वो टर्म आपकी ईमेल से एसोसिएट है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका बुकमार्क। ठीक है, याद रखिएगा। वैसे यहाँ पर ईमेल नहीं आना चाहिए, यहाँ पर बुकमार्क जो है वो किसी भी वेबसाइट का हो सकता है, बट ये अगर आपके पास आता है कि इंटरनेट से रिलेटेड है टर्म तो ये बुकमार्क याद रखिएगा। नेक्स्ट है a stored link to a web page in order to have a quick and easy access to it later it is called, ये कहा जाता है आपका बुकमार्क। बुकमार्क होता क्या है कि मान लीजिए आपने कोई भी ऐसी वेबसाइट है, किसी ऐसी वेबसाइट पर विजिट किया है जहां पर आप जो है वो दोबारा जाना चाहते हो और ऐसा चाहते हो कि आप जो है वो एक क्लिक में उसका क्विक एक्सेस कर सको, यानी कि जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हो डायरेक्टली उस वेबसाइट पर जाओ तो आप जो है वो उसका एक बुकमार्क सेव कर लेते हो, तो उसी लिंक को जो है वो आपका बुकमार्क बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है which of these is not a means of personal communication on the internet. इनमें से जो है वो क्या पर्सनल कम्युनिकेशन के लिए इंटरनेट में यूज़ नहीं किया जाता है? तो चैट आपकी यूज़ की जाती है, इंस्टेंट मैसेजिंग यूज़ की जाती है, ईमेल भी किया जाता है, इंस्टा नोट्स जो है वो यूज़ नहीं किया जाता है। तो इसकी ये आंसर जो है इसका सही होगा। नेक्स्ट है Lycos is an example of which of the following. ठीक है, लाइकोस जो है वो निम्नलिखित में से किस चीज़ का एक एग्जाम्पल है? तो सर्च इंजन का एग्जाम्पल है आपका लाइकोस। नेक्स्ट है फर्स्ट डोमेन नेम जिसका नाम था Nordu dot net was developed in which year. जो आपकी फर्स्ट डोमेन नेम थी नॉर्डू डॉट नेट उसको किस ईयर में जो है वो डेवलप किया गया था? तो 1985 जो है वो इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है आपकी which of the following was the first registered domain. मैंने आपको पहले ही बताया था कि फर्स्ट डोमेन नेम अलग था और रजिस्टर जो आपकी डोमेन थी वो अलग थी। तो जो रजिस्टर आपकी डोमेन थी वो थी आपकी सिम्बॉलिक्स डॉट कॉम। ये भी जो है वो 1985 में आई थी, ये मैंने आपको बताया है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका TCP IP protocol was adopted by US department in which year. जो आपका टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल था उसको यूएस डिपार्टमेंट द्वारा कब अडॉप्ट किया गया था? तो 1982 में अडॉप्ट किया गया था। तो ये थे आपके टॉप 50 क्वेश्चंस। आई होप आपकी रिवीजन जो है वो अच्छी हुई होगी। बाकी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि 50 में से आपके कितने सही हुए हैं। बाकी GK STUDY ऐप को जो है वो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं अपने हिमाचल प्रदेश के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी के लिए। साथ साथ कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट पिन किया है, वहां से जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो सही से समझ आए होंगे, और अगर कोई भी डाउट आपको लगता है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।